उस पर वो महिलाएं जो पार्लिमेंट में जीत करके गई हैं और वो भी भारी मातरा से जीत करके गई हैं वो या तो सो रही है या तो अपने यूट्रेस की बात कर रही है और या तो गाली गलोज कर रही है या तो इस देश की महिला अध्यक्ष को कह रही है कि पजामा पा रही है अब आप सोचिए कि ये किसी बहुत सिविलाइस्ट बहुत ही एडुकेटड फैमिली की महिला कभी भी पार्लिमेंट लोगतंतर के मंदर के अंदर अपने यूट्रेस की बात तो नहीं कर सकती है या नाशनल वोमेंड कमिशन की चेर परसन को इतनी अभधर टिपड या टूइट तो नहीं कर सकती है अब आप सोचिए कि कितना हिपोक्रेसी का लिमिट कितना क्रॉस कर चुकी है ये लोग टी आरपी में बने रहने के लिए और ताजुब की बात यह है कि जो महुआ मोहित्रा जिनकी आप बात कर रही है इस तरह की बयानबाजी वो संसत के अ नहीं कर देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देखें ताकि हम आपके से इंपोर्टेंट और दमदार वीडियो लाते रहें तो चलिए लिए वीडियो देखते हैं और तुम इसके बारे में बात करेंगे जै हिंद जै भारत एसा ना हो कि क्यालकटा हाई कोट सुव मोटा एक्शन ले ले या सरवुचे नियाएं पालिका ले इस बेटर कि उसको एक नॉर्मल सेक्शन और धाराओं के तहत इसको अंदर ले लो क नहीं ऐसा ना हो कि गैदरिंग जो है वो नियाएं सुना दे तो इसलिए उसी तरीके से जैसे जैसे हम बात कर रहे हैं कमरहटी के इस इंसिडेंट पर जैसे जैसे और लोग बात कर रहे हैं तो अब एक प्रेशर आएगा तब इसको अरेस्ट किया जाएगा अब सोच ये कि मम्ता राज में जो अपराधी है अपराधी किस्म के लोग है जिनकी मान सिकता ऐसी है नाजिया जी वो किस कदर बेखौफ है दर भी नहीं है उनको पता है सही है भाय कोतवाल तो डर काया मम्ता बेनर जी ग्रिह मंत्री भी तो है बंगाल की पोलिस उनके और पकड़ेगा यही है ना हिपोक्रेसी की इंतिहा यहां पर समझ में आती है कि जो मम्ता बैनर जी तेश को यह बताना चाहती है कि वो मोर देन 36% महिलाओं को टिकट टे करके वो पार्लिमेंट भेज रही है और सब जीत भी जाती है और दूसरी तरफ महिलाओं के कपड़ खोल खोल करके न्यूट परेड कराये जा रहे हैं महिलाओं को पीटा जा रहा है महिलाओं को मारा जा रहा है उस पर वो महिलाओं जो पार्लिमेंट में जीत करके गई है और वो भी भारी मातरा से जीत करके गई है वो या तो सो रही है या तो अपने यूट्रेस की बात कर और या तो गाली गलोज कर रही है या तो इस देश की महिला अध्यक्ष को कह रही है कि पजामा पकड़ी हुई है अपने बॉस का इसलिए अम्बरेला नहीं पकड़ पा रही है अब आप सोचिए कि ये किसी बहुत civilized बहुत ही educated family की महिला कभी भी Parliament लोगतंतर के मंदर के National Women Commission की chairperson को इतनी अभगर टिपड़ियां tweet तो नहीं कर सकती है अब आप सोचिए कि कितना hypocrisy का limit कितना cross कर चुकी है ये लोग टियारपी में बने रहने के लिए और ताजुब की बात यह है कि जो महुआ मोहित्रा जिनकी आप बात कर रही है इस तरह की बयानबाजी वो संसत के अंदर कर रही थी उनका पिछले term का इतिहास भी सबको याद है और उनकी तरफ से भी टीका टिपनी नहीं आ रही है इस मामले में जहां पर उन्हीं की पार्टी के कारकरता पार्टी दफ्तर के अंदर एक महिला के साथ मार्क पिटाई कर रहे हैं कितने बेहरेम तरीके से उस वक्त ममता बेलर जी की सारी की सारी महिला सांसत मुह में दही जमा कर बैठ जाती हैं लेकि अंजू जी इसकी chronology समझने पड़ी थी इसकी chronology ऐसी है कि जिस तरह से पाकिस्तान हमेशा भारत का विरोधी रहा है और रहेगा एक सेकंड के लिए आप सोच लो कि चाइना अंदर दिल से वो भारत से नफरत करता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा मिजॉरिटी हिंदूों की है उसी तरीके से मुसल्मान कभी भी भारते जंता पार्टी को या समविधानिक लोगों को या राश्वात लोगों को बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे और अब क्योंक भी जा रहा है कि महुआ मोहित्रो या शाइनी घोष कभी भी भारत के पक्ष में या भारत के राश्वाद महिलाओं के पक्ष में या सम्विधान के पक्ष में बात करेंगी कभी नहीं करेंगी शाइनी घोष वो महिला है जिन्होंने ट्वीट किया था शिवलिंग भगवा के सर पर कॉंडम पहना करती है और कोई F.I.R नहीं मैंने मैंने पस कलकुता हाइप पेटिशन डाला था और पुलिस इन अक्षिन डाला था लेकिन कोई सुनवाई नहीं वह लिस्ट पर ही नहीं आता है लिस्ट पर ही नहीं आता है था महुआ मोहित्रों ने जब कहा था गॉर्डिस काली के बारे में इतनी अभधर टिपडियां उन्होंने की थी तो वो लिस्टेट भी हुआ था उसकी सुनवाई भी हुई थी और उस पर F.I.R. करने को कालकटा हाई कोट ने कहा भी था पुलिस ने लेकिन उस ओर्डर को ले तब जा करके कुछ होगा लेकिन किसी एक के करने से क्या हो सकता है है यह न हम भारत में मैं पूरे भारत की बात अभी करना चाहूंगी कि क्या भगवार रंग को सम्मान देने वाले वो चंद लोग 240 लोग जो पार्लिमेंट में बैठे हैं क्या इस भारत की जिम्मेदारी सि सिर्फ नहीं पर है क्या शिर्राम भगवान को मानने वाले 240 लोग जो पार्लिमेंट में बैठे हैं क्या इस भारत की जिम्मेदारी सिर्फ नहीं पर है क्या सम्मेदान को अपने सरमत्य लगा करके चूमने वाले 240 लोग जो पार्लिमेंट के अंदर बैठे हैं क्या पूरे भ से महबत करता है जो इस मात्र भूमी से महबत करता है जो इस मिट्टी को अपनी मा स्वारूप देखता है उन सब के उपर जिम्मेदारी है उन सब को आगे आना पड़ेगा और एक नाजिया इलाहे खान या एक कोई और या 240 जो जो लोकतंत्र के मंदिर में बैट करके इस भार विपक्षी दलो का इको सिस्टम बहुत स्ट्रोंग है अंजो जी जो हमें मानना पड़ेगा जब विपक्षी दलो का टूल किट सीरिया से काम कर रहा है पाकिस्तान से काम कर रहा है तो क्या भारत के 100 करोड से उपर हिंदू जो अपने आपको गर्व से सनातनी मानते हैं जो स्वामे विवेका नंजी के आज भी उस उस कोट को पड़ते हैं के गर्व से कहो के हम हिंदू है तो वो इको सिस्टम इस देश का क्यों नहीं बन सकते हैं बन जाएंगे अगर 100 करोड से ज्यादा लोग इको सिस्टम का काम करने लगेंगे तो मुझे लगता है कि जर्मन का क कमी है कि हम बहुत खूबसूरत एको सिस्टम नहीं बन पा रहे हैं पिलकुल पियम मोदी ने भी इसी एको सिस्टम पर वार करते हुए संसर में कहा था कि अब इनको इनी की जुबान में जवाब देना पड़ेगा मुझे लगता है उस दिशा में काम हो भी रहा होगा हम सब को भी बहुत सजग होने की जरूरत है लेकिन आप देखिए ना कि इस बार कि लोकसमा चुनाव के नतीजे आने के बाद से किस किस तरह की बयान बाजी हो रही है फिरहाद हकीम क्या कहता है कि गयर मुस्लिम बहुत बदकिस्पत है और अभी तौकीर रजा को देखिए उसको धकेला जा रहा है वो भी साजिश के तहर लिकिस तरह कि आरोपाजिव कर रहे हों तो कि मुझे ऐसा लगता है उसका शायद है क्या है यादल मिल्लक काउंसिल का सरवरा है तौकीर रजा और मुझे ऐसा लगता है कि महाराश्ट को बरबाद करने में तो मुसलमन दाउद एक वक्त था जब डाउद इबराहिम ने पूरे महाराश्ट को कोकिन ड्रक्स और गांजे में और असला और बारूद में नहला दिया था और अच्छे लोग यहां से निकल निकल करके आबुधाबी और दुबई शिफ्ट हो चुके थे और आज वही महाराश्ट इतना खु उद इबराहिम जब यहां पर यहां पर याकोब मेमन था तब यहां पर चकला और बार बहुत चला करता था लड़कियां बेजी और खरीदी बहुत ज़्यादा जाती थी दो जूनिया डॉक्टर पकड़े गए थे हाइदराबाद के O.M.C. में O.M.C. हस्पताल में गांज में पूरे यह जूनियर मुसल्मानों से एन्विस्टिकेशन के द्वारा बाकी ग्रोहों के बारे में पता नहीं करवाया बहुंबत मुसलिम अलाइज हुसेन वर्सेस इस्टेट डिल्ली ये केस फाइल हुआ था 28-9-2015 को और चार मुसल्मान आरोपी गांजा व्योपार में अरेस्ट हुए थे 28 मार्च दो हजार 23 को इसका जज्जमेंट डिल्ली हाई कोट ने दिया तो और इनको कन्विक्शन हु आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और मेशा की तरह अज्यू पंक जी और नाजिया लाइक खांजी का ये पूरा डिसकेशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलागा जहां पर आपने देखा नाजि किसी जबदस वीडियो में तब तक अपना ध्यार किये जय हिंत जय भारत